प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 सितंबर को स्वच्छता ही सेवा है जन अभियान को लॉन्च किया। यह अभियान 2 अक्टूबर तक चलेगा। इस अभियान की खास बात यह है कि इससे कई प्रकार के रोजगार निकलने की संभावनाएं हैं। पिछले चार साल से चल रहे स्वच्छता अभियान के कारण सैकड़ों की संख्या में लोगों को रोजगार उपलब्ध हुआ। रेलवे स्टेशन पर भी इस अभियान के तहत अधिकारियों ने परिसर में झाड़ू लगाए।
इंदौर को मॉडल बनाकर पूरे देश भर में स्वच्छता का नारा बुलंद करने की बात कही है।
देखिएगा, हमारे माननीय प्रधानमंत्री द्वारा स्वच्छता को हिंदुस्तान में सर्वोपरि बनाने के लिए एक मुहिम चलाई गई है, जिसमें हमारे माननीय रेल मंत्री महोदय ने उसको प्राथमिकता से लेते हुए पूरे रेलवे पे, भारतीय रेलवे पे आज स्वच्छता पखवाड़ा आज से शुरू किया गया है, जो दो अक्टूबर तक चालू रहेगा। इसमें कि पूरे स्टेशन की सफाई होगी, हर क्षेत्र में अलग अलग तरह से सफाई की जाएगी। इसमें हमारे जैसे इंदौर में हमारे मुख्यालय से एक मुख्य यांत्रिक इंजीनियर आए हैं, उनके डायरेक्शन में ये सफाई का आज शुरुआत की गई है और साथ में दो रतलाम से भी ऑफिसर आए हैं जिनके द्वारा हम सफाई को तवज्जो दी गई है। शुरुआत में हम लोगों ने शपथ ली है पूरे रेलवे स्टाफ के साथ में, फिर हम लोगों ने एक नुक्कड़ नाटक खेला है, इसके बाद में प्रभात फेरी निकाली है और इसके तत्काल बाद हम लोगों ने श्रमदान किया है, चाहे ऑफिसर हो या एम्प्लॉय हो, सब लोगों ने मिलकर गंदगी को साफ़ किया है। तो कुल मिला के हमारी आज की सफाई का अभियान स्टार्ट होता है और पर डे अलग अलग तरह से हम लोग उसको प्राथमिकता देते हुए उसको करेंगे। ये लगातार ये पंद्रह दिन का मुहिम है। हम लोग अनाउंसमेंट के द्वारा यात्रियों से आग्रह करते हैं कि स्वच्छता को प्राथमिकता दें और और हम लोगों ने ये भी अनाउंस कर रहे हैं कि अगर आप गंदगी फैलाते हैं तो 200 से 500 रुपये तक हम लोग एट ए टाइम फ़ाइन कर सकते हैं।